नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका अपने यूटूब चैनल टेक्निकल है मैस आटोमेशन में आज की जो वीडियो है वह आप देख चुके हो कि इस बेस के एक इसके उपर होने जा रही है वो वीडियो है एंकोडर के उपर एक बिन से पहले हम अपने टोपिक में पूरी तर पर देखने को मिलते हैं एंकोडर होते हैं एक तरह से एक एंकोडर तो हुए हमें डिजिटल इल्याट्रोनिक्स में देखने को मिलता है डिजी डर्टोनिक्स में और दूसरी तरह एंकोडर होता है वह हमें कहां पर देखने को मिलता है हुआ है इंडस्ट्रियल ओटोमेशन में तोमारा जो topic है encoder का हुआ है industrial automation के उपर कि अब अब industrial automation में Encoder क्या होता है वह हम आज अपनी वीडियो में देखेंगे तो industrial automation में जो encoder होता है वो basically दो तरह के Encoder industrial automation में use होते है जारतर जो देखा जाए सिर्फ दो ही तरह के use लोते हैं द्सक्राइब कि अगर हो तो मुझे कमेंट करें कि बताना कि तरहां कि न कि अटार आथ जो है इंडिस्टूर अटो मिशन ओंस होता है तो हुआ मैं आस तक दो यूज किया है उस तरह के आपको बता रहा हूं नहीं पर पहले तोटा इंक्रिमेंटल incremental encoder और दूसरा जो होता है absolute encoder absolute encoder तो हम जो है आज incremental encoder है इसके incremental encoder क्या होता है कैसे काम करता है और क्यों हम इसको यूज करते हैं और अगली वीडियो में absolute encoder के बारे में पढ़ेंगे या फिर सिखेंगे फिर जानेगे absolute encoder क्या होता है तो आज की वीडियो हमारी अजारी है incremental encoder के उपर incremental encoder की जो है थोरी पहले क्या करती है वो हम देखते है incremental encoder incremental encoder एक तरह से device होती है या फिर खाली encoder माल लो encoder एक तरह से device होती है जो क्या करती है हमारे मेकैनिकल मोशन को जो आप कनवर्ट करती है किसमें कनवर्ट करती है इलेक्टिकल सिगनल में यह सब्सक्राइब करती है जो मुझे कमें सिगनल मोशन को आप इलेक्टिकल सिम्नल में कनवर्ट करें वह एनकॉडर होता है ठीक है अब यह इंक्लीमेंटलन कोडर होता किया है और कैसे काम करता है अब जैसे मैं आपको बराबर में वी इक पिछर है उसमें दिखा रहा हूं यह हमारी एक Encoder है ठीक है इसमें देखिए बीच में Simple इसमें भी इनकोडर है जैसे इसमें सिंपल एक तरह से यह हुता है बीच में इसकी Shafd होती है और यहां से इसका सब्सक्राइब लिए जो एंडुक बैसा निकनल है तो गुमन्हम leds निकल रहा है अब ये पतना का वाल फ्रोट भॉक्ग में केमा जिए ठीजान पिच्चर में आपको दिखा रहा हूँ, इसमें देखिए, इसमें जैसे माल लोगे कि सिंपल अंदर होता क्या है, कुछ नहीं होता सिर्फ एक डिस्क होती है, ठीक है, इसमें खांचे कटे होती है, यह होल होती है, ठीक है, यह इस तरह से इसमें होल कटे होती है, ठीक है, पर मालू 720 PPR का है तो इसमें यह मेराइन के संख भेराओ 720 होगी, ठीक है इसमें वह थिक हो सब्लिप एक ग dizer उन्दर की तरफ एक रिसीवर होता है सब्सक्राइड यहको पीचर इसमें सारा होता है है जैसे मालो transmitter होता है वो एक beam निकालता है ठीक है और मालो जैसे अधर मालो होल के अंदर से वो beam pass हो जाती है तो receiver के signal मिल जाता है तो हमारा signal है हाई हो जाता है Canad ठीक है यह मानलोब यह हमार्स इस टायम पर हाई हो गया हए ठीक है उड observant & जैसे हो सोलिड और जैसे वह पास निया व्हों हकि लोग जाती हैroffen तो फिर हम बीम जो होल में से पक्रो हो गई रिसीवर को मिल जाती है और या इस तरह से जैसे गुमाते है यह हमारा इस तरह से पल्स जनरेट हो जाती है ठीक है महले इसको पूरा गुमाएंगे अगर 360 PPR का हुआ तो 360 बार यह ओन ओफ हो जाएगा और 720 का हुआ तो 720 बार यह ओन ओफ हो जाएगा ठीक है और यह पल्स को हम जो है अपने PLC या फिर को भी इसका कंट्रोलर हो गया उसकी एल्प से हम काउंट कर लेते हैं किसनी बार यह हाई हुई है ठीक है तो यही बेसिकली हमारा जो है इसी के बेस पर हम फिर मालों जैसे यह 360 पर गुमा दिया है और जो मैं पल्स है वो 360 पल्स मिल गई है तो मरलब हो यह एक राउंड 360 पर गूम गया है और जो इससे भी हमारा जो भी मेकैनिसम कनेक्ट होता है उसके हम कैलकुलेशन के हिसाब से जो लेंथ वगरा है वो मेजर कर लेते हैं कि एक पर गूमने के हमारी लेंथ कितनी हुई है उ अगली वीडियो में हम अपना एप्सुलूट एंकोडर है उसके बारे में जानेंगे कि एप्सुलूट एंकोडर वो कैसे काम करता है ओके थैंक्यू दोस्तों बाई बाई